नमस्कार, NATION24 में आपका स्वागत है। मैं नीरज। देखिए, बिहार में नगर निकाय चुनाव होना है और पहले भी घोषणा हो चुकी थी, चुनाव आयोग और सरकार ने घोषणा किया था, पर हाईकोर्ट में चले जाने के बाद जो है उस पर रोक लग गया था। लेकिन वापस आयोग गठित होने के बाद जो है चुनाव की प्रक्रिया शुरू हुई। चुनाव आयोग ने भी कमर कसा, सरकार ने भी कमर कसा और 18 तारीख और 28 तारीख को मतदान होना तय हुआ। इसी क्रम में अभी हम मौजूद हुए हैं फुलवारी नगर, फुलवारीशरीफ नगर परिषद में और हमारे साथ मौजूद हुए हैं वर्तमान सभापति मोहम्मद आफताब आलम जी, जो प्रत्याशी के तौर पे जनता के बीच जा रहे हैं, अपने एजेंडा, अपने वादे को पेश कर रहे हैं, कितना कार्य किए, कितने योजनाओं को घर तक पहुंचाए, सारे चीज़ों पे को जो है लेके, एजेंडा को लेके जो है जनता के बीच जा रहे हैं। तो हम भी इनसे चर्चा पर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि विगत पाँच सालों में जो योजनाएँ सरकार की आई वो कहाँ तक पहुँचा, कितना कार्य हुआ और कितने कार्यों का निलंबन किया गया। सारे चीज़ों पर भी हम इनसे चर्चा पर चर्चा करने जा रहे हैं और हम इनसे मुलाकात कर रहे हैं और अपने माध्यम से जनता के बीच इनकी बातों को रख भी रहे हैं। तो सर, NATION24 में आपको बहुत धन्यवाद है सर।
थैंक यू, धन्यवाद।
मेरा पहला सवाल है सर, सर विगत पाँच सालों में जो आपने कार्य किया उसमें कौन से ऐसे कार्य थे जो पूर्ण हुआ और कौन से कार्य हैं जो आपको लगा कि अभी बाकी है इस कार्य को पूरा करने के लिए?
देखिए, काम कभी पूर्ण नहीं होता है, काम तो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, चाहे वो कोई काम सफाई का काम हो या विकास का काम हो, जो भी काम है वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है।
जी। जी।
नई नई आबादियां बनती जाती हैं, शहर बढ़ता जा रहा है, फिर वहाँ काम करना होगा। तो सारे हमारा जो एजेंडा है वो सद्भाव के साथ विकास और विकास के साथ सद्भाव। हमने विकास 28 वार्ड जो यहाँ हैं, सभी 28 वार्ड में बड़े पैमाने पर विकास का काम हुआ है, चाहे वो रोड निर्माण का हो, नाला निर्माण का हो, स्ट्रीट लाइट का हो, सैनिटेशन का हो, डोर टू डोर कचरा कलेक्शन का काम हो, सारा व्यवस्थित ढंग से चल रहा है।
जी।
और हमने सद्भावना के लिए खास तौर से प्रयास किया है हमेशा, चाहे वो हमारा मुहर्रम हो तो भी हम खड़े रहते हैं और दशहरा दुर्गा पूजा हो तो भी, अगर कोई यहाँ उर्स का कार्यक्रम होता है तो भी हम वहाँ खड़े होते हैं और सारी व्यवस्था करते हैं, जिस तरह छठ घाटों पर किया करते हैं हम लोग। यानी हम लोगों के यहाँ कोई जात और धर्म नाम की चीज़ हमने नहीं रखा है अपने एजेंडा में। लोग कोई धर्म के नाम पर यहाँ वोट मांग रहे हैं, कोई जात के नाम पर मांग रहे हैं, लेकिन मैं काम के नाम पर मांग रहा हूँ। विकास का जो हमने काम किया है और जो सद्भावना के लिए प्रयास किया है, बस यही दो एजेंडा हमारा है और इसी पे लोगों से समर्थन मांग रहे हैं और अपार समर्थन मिल रहा है। हमको नहीं लगता कि कोई उम्मीदवार हम लोगों के निकट निकट भी कंटेस्ट में रहेगा। अपार समर्थन है। कल आप रैली देखते तो आपको समझ में आ जाता। एक छोर वहां पेट्रोल पंप पे था, दूसरा छोर थाना पे था, आप समझ लीजिए। और सभी वोटर थे, सभी वार्ड के लोग थे उसमें।
जनता के बीच जा रहे हैं आप, लगातार दौरा कर रहे हैं, अपने बातों को उनके पास रख रहे हैं, उनकी समस्याओं को भी सुन रहे होंगे, तो क्या कुछ समस्याओं से भी रूबरू होना पड़ रहा है?
कुछ नहीं, बस वो लोग एक जो कह रहे हैं कि अब इस बार आइए तो फिर आगे का काम जो है वो करना है, बचा हुआ जो काम है जो हमारे प्राथमिकता में है।
जी।
आर्ट एंड कल्चर हमारे परीक्षा में प्राथमिकता में है। आगे हमारे प्राथमिकता में लाइब्रेरी बनाने का काम है, वो हमारी प्राथमिकता में शामिल है। स्पोर्ट्स हमारे प्राथमिकता में शामिल है और उसके साथ साथ जो विकास के काम हैं वो तो चलेंगे, जो नागरिक समस्याएं हैं उनका समाधान हो वो सब चल चलेगा। और ड्रेनेज जो यहाँ का मुख्य ड्रेनेज वो बड़ी प्राथमिकता है।
समस्या भी सबसे बड़ी वही है।
जी, वही समस्या है और उसी का समाधान हम लोग कई इलाकों में हो चुका है, कई इलाके में बाकी है, उसको हम लोगों को प्रायोरिटी पे काम करना है।
मुझे एक आश्चर्य लगा कि सारे लोग जो हैं डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं, आप निश्चिंतता के साथ अपने कार्यालय में बैठे हैं, इसके पीछे का वजह क्या है?
हाँ। संतुष्ट है हम। अब चार महीना से हम लोग घूम रहे हैं, एक बार घूम के कंप्लीट किया तो फिर पोस्टपोन हो गया इलेक्शन, फिर दोबारा शुरू किया हम लोगों ने, तो चार महीना हो गया घूमते हुए, सारे लोगों से मिलते।
जी जी।
अब तो टाइम है कि अब मतदाता अपना फैसला कर चुके हैं, माइंडसेट है, तो हम क्यों इधर उधर बढ़ाएं।
तय करें। जी।
अब हम अपना मैनेजमेंट का काम, पेपर वर्क देख रहे हैं, आराम से बैठे हुए हैं, थोड़ा रिलैक्स हो रहे हैं। कल रैली थी इतनी बड़ी, थोड़ा रिलैक्स होके अपना काम कर रहे हैं।
मतलब रैली ने आपको यह एहसास करा दिया कि जनता आपसे खुश है और नाखुश नहीं।
बिल्कुल उस रैली में, रैली ने धर्म और जात की बात करने वाले सभी कैंडिडेटों का वो समझिए पस्त कर दिया। इस रैली ने जात धर्म की सीमा को ध्वस्त कर दिया। कोई इसमें जात, और हमारे रैली में सभी थे, सभी धर्म के लोग, सभी जात के लोग, सभी वर्ग के लोग, अमीर गरीब सभी।
मतलब धर्म जात से उठ के लोग आपके समर्थन में खड़े थे।
बिल्कुल, हमने इस नाम पे कभी काम ही नहीं किया है, धर्म और जात के नाम पर। हमने काम किया है कि हमारे नागरिक हैं, हमारे भाई हैं, इंसान हैं, और हमारे को जो ड्यूटी मिली है, संविधान ने दिया है, अधिनियम ने दिया है, लोगों ने जो जिम्मेदारी दी है, उसको ईमानदारी से निभाते हैं, उसमें लगे रहते हैं।
जी। सर, आप जो बीच समस्या है यहाँ मुख्यतः वो सड़क है, समस्या है मुख्य जाम का, इसको कैसे अभी तक दूर नहीं कर पाए? क्या लगता है कि ये समस्या दूर नहीं हो सकती?
देखिए, ये एनएच है, एनएच नगर परिषद के अंदर में नहीं आता है, ठीक है ना। ये जाम की समस्या काम नगर निगम और नगर परिषदों का नहीं है, इसलिए इसका सवाल ही अलग है। ये इसको चाहिए सरकार को, जिला प्रशासन को, उन लोग अरेंजमेंट होगा अपना करेगा लोग।
कभी पहल किया सर आप?
बहुत बार बात हुई है, सरकार ने निर्णय भी लिया है, आपको पता होगा। मीठापुर से एम्स तक बन रहा है एलिवेटेड रोड ऊपर से, और अभी जो बिहटा सरमेरा वाला जो रोड चालू हो जाएगा तो यहाँ जाम की समस्या ऑटोमेटिकली समाप्त हो जाएगी। वो तो नीतीश कुमार जी लगे हुए हैं।
सर, लाइब्रेरी की बात हो गई, युवाओं के स्पोर्ट्स की बात हो गई, अब महिलाओं पे आते हैं कि क्या महिलाओं के सुरक्षा के लिए और महिलाओं के शौचालय खासकर ये अहम मुद्दा है उनके लिए, उस पर कुछ विचार कर रहे हैं?
देखिए, अभी जो महागठबंधन की सरकार है, नीतीश जी का एजेंडा में शामिल है महिला सशक्तिकरण, और इस सरकार में आप देखते होंगे कि महिलाएं रात तक घूम रही हैं, कहीं पर कोई कुछ करने वाला उनको नहीं है, तो ये सुरक्षित तो है ही है पूरी तरह से। अब हम लोगों को सुरक्षा का काम नहीं है, हम लोगों का काम है उनको उनको कैसे ट्रेंड किया जाए। तो उसके लिए हमने आर्ट एंड कल्चर को सिलेक्ट किया। सरकार की बहुत सारी योजनाएं हैं, ट्रेनिंग दी जाती है, सिलाई कटाई है, कंप्यूटर है, और भी अलग अलग तरह से हैं। तो हमने आर्ट एंड कल्चर को इसीलिए प्राथमिकता में रखा है कि वो महिलाओं के लिए सबसे बुरा वो होगा हथियार।
कार्य होगा हथियार।
बिल्कुल।
तो अभी आप सुन रहे थे मोहम्मद आफताब आलम को, जो वर्तमान में यहाँ पे चेयरमैन हैं और लगातार जीत को लेकर सुनिश्चित हैं। कल इन्होंने रोड शो भी किया था जिसमें इन हज़ारों की संख्या में लोग जो हैं, लाखों की संख्या में लोग इनके समर्थन में उतरे, रोड शो में शामिल हुए, जनसंपर्क अभियान में शामिल हुए। इनका दावा और वादा है कि यहाँ पे सबसे पहली प्राथमिकता ड्रेनेज सिस्टम, लाइब्रेरी को पहल में लाना, उसके बाद जो महिलाओं के सुरक्षा के लिए हो सकता है, जो महिला सशक्तिकरण इनका कहना भी है, तो उसके लिए भी पहल करना और जो योजनाएँ सरकार की है उसको घर तक पहुँचाने की इनकी पहली प्राथमिकता है। ये इन सुनिश्चित के साथ जो है ये आराम से सुनिश्चित होकर बैठे हैं कि जीत इनकी पक्की है। बस इनका ये कहना है कि भारी मतों से इनको जिताया जाए, जिससे कि एक उदाहरण के तौर पे फुलवारीशरीफ नगर परिषद जो है सामने आए। आप देखें NATION24 NEWS। नमस्कार।